Agnipath Yojana के तहत वायुसेना में आज से अग्निवीरों की भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। एक तरफ अग्निपथ योजना जमीन पर उतरने जा रही है तो दूसरी तरफ इसके विरोध में किसान संगठनों ने आज यूपी उत्तराखंड में सड़कों पर प्रदर्शन किया। संयुक्त किसान मोर्चा ने इस विरोध की अपील की थी। इसके तहत भारतीय किसान यूनियन सहित कई संगठन सड़कों पर उतरे। किसानों ने सरकार के खिलाफ नारेबाजी की और जगह जगह अधिकारियों को ज्ञापन सौंपा। विरोध की इस नई मुहिम में राकेश टिकैत खासे सक्रिय दिखे।
संयुक्त किसान मोर्चा की अपील पर प्रदेश भर में सड़कों पर उतरे किसान संगठन। इस बार किसानों का विरोध जवानों के हक को लेकर है। मांग है कि अग्निपथ योजना को केंद्र सरकार वापस ले। मुजफ्फरनगर से लेकर सहारनपुर, बागपत से लेकर बिजनौर और मेरठ से हापुड़ तक किसानों ने सड़कों पर विरोध जताया। अफसरों को ज्ञापन सौंपा। मांग एक ही थी कि हर हाल में अग्निपथ योजना वापस होनी चाहिए और नौजवानों को विरोध के अग्निपथ पर उतरने को मजबूर नहीं करना चाहिए।
जब किसान एकता करता है,
किसी भी हालत में जवान और किसान इस जो है नहीं करेंगे और इस देश का नव नवयुवक इस योजना का विरोध करते हैं।
जहां फौजियों के एक मनोबल का सवाल है, वहां ये अग्निवीर योजना ला करके एक चीज़ ऐसी पैदा कर रहे हैं जिससे नए लड़कों में उत्साह कम होगा।
युवाओं पे तो सीधा सीधा प्रभाव पड़ेगा, उनके भविष्य पे।
जी।
हो सकता है कि उनकी शादी भी ना हो।
जी।
हर लड़की वाला देखता है कि मैं अपने बेटी की शादी उस घर में करूंगा जहाँ गवर्नमेंट जॉब हो, वो उसकी शादी जब होगी जब गवर्नमेंट जॉब होगी नहीं उस पर।
पश्चिमी यूपी से लेकर अवध तक और बुंदेलखंड से लेकर पूर्वांचल तक एक जैसी ही तस्वीर दिखी। किसान संगठनों का आरोप था कि रोजगार के नाम पर अग्निपथ योजना एक छल है और सिर्फ चार साल की नौकरी के बाद फिर इसमें शामिल होने वाले अग्निवीर बेरोजगार हो जाएंगे, जो उनके साथ नाइंसाफी होगी।
हम ये चाहते हैं कि ये तत्काल वापस लिया जाए और हमारे संगठन की तरफ से और मेरी तरफ से जिला के लिए पूरा आह्वान है कि युवाओं को अधिकतर कि उग्र होकर किसी भी समस्या का समाधान नहीं हो सकता।
चार साल की सर्विस के बाद दो तीन साल दूसरी सर्विस ढूंढने में लगेगा, ओवर एज हो जाएगा। यानी किसानों के लड़कों के आत्महत्या करने को विवश कर रही है ये सरकार।
सही मायने में रोजगार देने नहीं बल्कि बेरोजगारों के साथ ये मजाक योजना है।
हर जगह प्रदर्शन में युवाओं के साथ किसान भी थे। कहीं बहस हुई, कहीं बवाल हुआ, कहीं शिकायत की गई, कहीं सवाल हुए। किसानों ने नौजवानों की दुहाई दी, बार बार दोहराया कि रोजगार के नाम पर अग्निपथ योजना का जो खाका तैयार किया गया है उसमें युवाओं के भविष्य की चिंता नहीं है।
मांग ये है कि इस योजना को जो है बंद किया जाए और पुरानी सेना भर्ती स्कीम लागू की जाए।
ये सरकार सोचती बाद में है, करती पहले है। जो भी इसने किया है देश को अकम अपंग बनाने का काम किया है।
सिर्फ चार साल की नौकरी है, चार साल बाद वो बच्चा रिटायर हो जाएगा। तो हम सरकार से यही मांग करते हैं कि वो बच्चा फिर जाएगा कहाँ।
ज्यादातर जगहों पर विरोध प्रदर्शन की अगुवाई भारतीय किसान यूनियन ने की। पहले टिकैत के संगठन ने तीस जून को विरोध प्रदर्शन का ऐलान किया था, बाद में इसे चौबीस जून तय किया गया। भारतीय किसान यूनियन के प्रमुख नरेश टिकैत ने अल्टीमेटम दिया कि अगर सरकार अग्निपथ योजना को वापस नहीं लेती तो किसान देश भर में बड़ा आंदोलन खड़ा करेंगे।
देश के युवाओं पे एक संकट के बादल छा रहे, इसमें पूरा देश आज इस उसमें चपेट में आ रहा, तो हम भी हमने भी सोचा भाई इनकी जो तकलीफ है, इनका दर्द है, इसमें हम भी हिस्सा ले। कहीं जगह जगह हिंसा हो रही।
एक तरफ अग्निपथ योजना के विरोध का ये आलम है तो दूसरी तरफ यूपी सरकार के मंत्री कह रहे हैं कि ऐसे विरोध से युवाओं को गुमराह किया जा रहा है, जबकि ये योजना उनके हित में है।
अपने नौजवान भाइयों से कहना चाहता हूँ कि इसको समझें, किसी के बहकावे में ना आए। इसमें पूरी तरह से उसकी पहले जानकारी ले लें, उसके बाद सड़कों पे आए तो ठीक है, क्योंकि विपक्ष का काम है लोगों को भड़काना।
राजनीति को आ, मतलब राजनीति कर रहे हैं लोग, उनके लिए महत्वपूर्ण है। उत्तर प्रदेश का किसान आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में, उत्तर प्रदेश का नौजवान आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में पूरी तरह से खुश है, सुरक्षित है। उसको कोई अगर आपत्ति होती तो दो सौ तिहत्तर विधानसभा में सीटें न मिल जाती। इसका मतलब किसान सहमत है भारतीय जनता पार्टी की सरकारों से।
भाजपा के तमाम नेता भी पूरी ताकत से ऐसे विरोध प्रदर्शन को गलत ठहराने में जुट गए हैं। पार्टी नेता संगीत सोम ने कहा कि अग्निपथ योजना का विरोध सही नहीं।
कि हिंसा करने वाले वे भी हैं जो चौथी पास हैं, हिंसा करने वाले वो भी हैं जिनकी एक टांग कटी हुई है, हिंसा करने वाले वो भी हैं किसी राजनीतिक पार्टी से जुड़े हुए हैं, उन्हें पता नहीं अग्निपथ में कहाँ जाना है, वो कैसे जाएंगे। देखिए, जो अधिकतर हिंसा में जो पॉलिटिकल मोटिवेटेड लोग हैं।
किसानों के विरोध के अग्निपथ पर इस तरह उतर आने के बाद अब सरकार की तरफ से लोगों को जागरूक करने की कोशिशें तेज हैं। वहीं राकेश टिकैत ने कह दिया है कि आने वाले दिनों में ये विरोध और तेज होगा और देश भर में किसान नौजवानों की खातिर सड़कों पर हक की आवाज बुलंद करेंगे। ABP Ganga के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।